हेलो एवरीवन, मैं राहुल मुनीम आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel R K Munim chemistry classes पर। लास्ट वीडियो में हमने Reaction Mechanism स्टार्ट कर दिया था और Reaction Mechanism में हमने देखा था कि ओवरऑल चार तरह की रिएक्शंस होती हैं, substitution reaction, addition reaction, elimination reaction and rearrangement reaction, जिसमें हमने Substitution रिएक्शन स्टार्ट कर दिया था। फिर हमने देखा था कि Substitution रिएक्शन जो है तीन तरह की है mechanism wise, nucleophilic substitution reaction, electrophilic substitution reaction and free radical substitution reaction. उसमें हमने न्यूक्लियोफिलिक Substitution रिएक्शन के छह तरह के हमने मैकेनिज्म पढ़ लिए थे, तीन एलो तीन एलिफेटिक के लिए और तीन एरोमेटिक के लिए। नेक्स्ट हम शुरू करते हैं इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको एक चीज़ बता रखी है कि हर कंपाउंड की कोई ना कोई कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन होती है। अब देखिए कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन का मतलब क्या है, अभिलाक्षणिक अभिक्रिया, कि जो सबसे वो कॉमन शो करता है या इजी गोइंग शो करता है तो वो उसकी कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन होती है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता है कि वो उसके अलावा कोई रिएक्शन शो नहीं कर सकता। जैसे मान लीजिए अगर हम बात करें एल्किल हैलाइड की कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन क्या है, तो alkyl halide nucleophilic substitution reaction show करता है। तो यहाँ पर दोनों तरीके से पूछ सकते हैं कि एल्किल हैलाइड की कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन क्या है, तो आंसर आ जाएगा न्यूक्लियोफिलिक Substitution रिएक्शन। या हम इसका उल्टा भी कर सकते हैं कि S N one S N two किसकी कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है, तो आंसर क्या आएगा, एल्किल हैलाइड। ऐसे अगर हम बात करें इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन की, तो बेंजीन और उसके डेरिवेटिव जो है उसकी कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन होती है इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो हम मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं वो कौन से कंपाउंड शो करते हैं कॉमनली। तो बेंजीन और उसके डेरिवेटिव क्या शो करते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन। क्लियर? तो अगर आपसे कोई पूछे इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन कौन देता है, तो आपका आंसर क्या होगा, बेंजीन एंड इट्स डेरिवेटिव। या फिर हम उल्टा करें कि बेंजीन की कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन क्या होगी, तो आंसर क्या होगा, इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन। देखिए इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो हमको पता होना चाहिए कि बेंजीन क्या है। देखिए बेंजीन जो है वो किसकी तरह बिहेव करता है, न्यूक्लियोफाइल की तरह। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि नॉर्मल एल्कीन जो है वो Addition रिएक्शन शो करती है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। हालांकि अभी हमने पढ़ा नहीं है, हम नेक्स्ट कुछ वीडियो में पढ़ लेंगे। तो एल्कीन जो है इलेक्ट्रोफिलिक Addition रिएक्शन शो करती है, लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि बेंजीन के पास तीन तीन डबल बॉन्ड है, मतलब तीन पाई बॉन्ड है, फिर भी वो Addition रिएक्शन शो नहीं कर रही, क्या शो कर रही है, Substitution रिएक्शन। तो उसका आंसर ये है कि अगर वो Addition रिएक्शन शो करेगी, तो जैसे मान लीजिए अगर Addition रिएक्शन शो करती है ये, तो वहाँ पर क्या होगा कि जैसे ये इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा, पहला स्टेप तो ये रहता है, और उसके बाद क्या होगा कि अगर Addition रिएक्शन आप शो करेंगे तो नेगेटिव पार्ट यहाँ जुड़ जाएगा, तो होगा क्या, एक डबल बॉन्ड कम हो जाएगा। तो यहाँ पर आंसर ये है कि benzene electrophilic Addition रिएक्शन शो इसलिए नहीं करती क्योंकि अगर वो Addition रिएक्शन शो करेगी तो एक पाई बॉन्ड कम हो जाएगा और फिर वो जो कंपाउंड बनेगा वो जो है वो एरोमेटिक नहीं होगा। ठीक है, तो एरोमेटिसिटी वाला हम चैप्टर पढ़ेंगे, वहाँ पर मैं आपको बता दूंगा कि बेंजीन जो है एरोमेटिक कंपाउंड है। अगर आप यहाँ पर Addition Reaction शो करेंगे, एक डबल बॉन्ड हट जाएगा, तो ये जो कंपाउंड बनेगा ये एरोमेटिक, जैसे मान लीजिए यहाँ न्यूक्लियोफाइल जुड़ गया तो ये कंपाउंड एरोमेटिक नहीं होगा। तो अगर आपसे कोई पूछे कि बेंजीन में तीन तीन पाई बॉन्ड हैं फिर भी वो Addition Reaction शो नहीं कर रहा, तो आंसर क्या आएगा कि बेंजीन एरोमेटिक कंपाउंड है और अगर आप उसमें एडिशन कराएंगे तो उसकी जो एरोमेटिसिटी है वो क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। इसलिए जो है benzene addition reaction, electrophilic addition reaction show नहीं करता। वो कोशिश ये करता है कि उसकी एरोमेटिसिटी बनी रहे, तो उसके लिए वो क्या शो करता है, इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन। अब इसका मतलब ये नहीं है कि बेंजीन करता ही नहीं है, हमने क्या कहा कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन ये है, मतलब कॉमनली ये शो करता है, लेकिन एक्सेप्शनल केस में Addition Reaction भी शो करता है। एग्जाम में पूछ रखी है, तो जब हम एरोमेटिसिटी वाला चैप्टर पढ़ेंगे वहाँ पर डिटेल पढ़ेंगे। अब हम बात करते हैं प्योरली किसकी, इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन की। तो पहला पॉइंट क्या है, characteristic reaction of benzene and other aromatic compound. किसकी कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है, बेंजीन की और other aromatic compound. Other aromatic compound से मतलब ये कि बेंजीन पे आपने सब्स्टिट्यूएंट लगा दिया, सी एच थ्री लगा दिया तो टोल्यून हो जाएगा, ओ एच लगा दिया तो फिनॉल हो जाएगा, ई टी सी। तो यहाँ पर एरोमेटिक कंपाउंड बेंजीन की क्या है, कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है। अब मैकेनिज्म की बात करें तो यहाँ पर इस मैकेनिज्म को हम क्या कहते हैं, एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म भी कहते हैं। कैसे, यहाँ पर ये क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है और उसके बाद ये एलिमिनेट हो रहा है, तो एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म भी कहते हैं। तो देखिए लास्ट में मैंने बताया था एलिमिनेशन एडिशन मैकेनिज्म था एक किसमें, बेंजाइन वाले में। यहाँ पर हम क्या करें, एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म। अब एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म कैसे काम कर रहा है, ये इलेक्ट्रोफाइल क्या कर रहा है, अटैक कर रहा है बेंजीन रिंग पर। अब बेंजीन अगर मैं बात करूँ प्योरली बेंजीन, मतलब कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, तो बेंजीन की छः के छः कार्बन की जो पोजीशन है वो सेम है, तो कहीं पर भी अटैक कर सकता है। तो ये मैंने एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ले ली, क्यों, क्योंकि अगर आप रेजोनेंस हाइब्रिड लेंगे तो नहीं समझा पाएंगे मैकेनिज्म को, इसलिए मैंने एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ले ली। ये इलेक्ट्रोफाइल यहाँ अटैक कर रहा है इस वाले कार्बन पर, तो क्या है, ये इलेक्ट्रॉन यहीं शिफ्ट हो रहे हैं। तो हमने क्या देखा था, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट देखा था कि भाई जहाँ पर रिएजेंट, रिएजेंट की प्रेजेंस में क्या होता है, वो इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज हो जाते हैं। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गए तो इस पर नेगेटिव आ गया, इस पर पॉजिटिव आ गया, नेगेटिव पे पॉजिटिव ने अटैक कर दिया तो यहाँ पॉजिटिव रह गया, तो ये पॉजिटिव रह गया और ये यहाँ जुड़ गया, ठीक है, तो ये जुड़ गया। अब यहाँ पर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज। तो ये स्टेप स्लो स्टेप है, आपको ध्यान रखना है। हालांकि ये काइनेटिक्स का क्वेश्चन है इसलिए मैं यहाँ पर नहीं दे रहा क्वेश्चन आपको, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। क्वेश्चन ये आता है कि जो कोई रिएक्शन होती है मल्टी स्टेप रिएक्शन, उसमें रेट डिटरमाइनिंग स्टेप कौन सा होता है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, स्लो स्टेप, स्लोएस्ट स्टेप आप कह सकते हैं। तो जो सबसे स्लो स्टेप होता है रिएक्शन का वो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है। ये काइनेटिक्स का क्वेश्चन है इसलिए मैं आपको काइनेटिक्स में दूंगा, यहाँ पर नहीं दे रहा, लेकिन आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर ये क्या करा, इलेक्ट्रोफाइल ने अटैक कर दिया, इस पर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज।
अब एक क्वेश्चन ये आता है, दो तीन बार आ गया है, ये आपके आर्नियम आयन कहलाता है। ये जो आपके इंटरमीडिएट बना, ये क्या है, एक तरह से कार्बोकेटाइन ही है। क्या है, कार्बोकेटाइन। इसको स्पेशल नाम क्या दे रखा है, आर्नियम आयन। भाई कार्बोकेटाइन का मतलब क्या है, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है तो कार्बोकेटाइन है, लेकिन स्पेशल नाम क्या दे रखा है, आर्नियम आयन। तो आर्नियम आयन और वीलैंड इंटरमीडिएट, ये इसके नाम है। अब आपको ध्यान क्या रखना है कि बेंजीन जो थी उसमें सारे कार्बन sp2 थे और हर कार्बन की बॉन्ड लेंथ बराबर थी। अब यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल के अटैक करने के बाद सारे कार्बन sp2 नहीं है। जहाँ जहाँ आपको डबल बॉन्ड दिख रहे हैं वो तो sp2 है और प्लस चार्ज दिख रहा है वो भी sp2, लेकिन जिस पे आपके इलेक्ट्रोफाइल जुड़ गया और हाइड्रोजन भी साथ में है, चार वैलेंसी हो गई, वो कार्बन sp2 नहीं है। ठीक है, समझ में आ रही बात? इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो कार्बन है ये sp3 है, बाकी सारे कार्बन sp2 है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि बेंजीन जो था उसमें छः के छः कार्बन sp2 थे, लेकिन जो इंटरमीडिएट बना जिसको हम आर्नियम आयन कह रहे हैं या वीलैंड इंटरमीडिएट कह रहे हैं, उसमें पाँच कार्बन तो sp2 हैं। ठीक है, ये पाई बॉन्ड वाले प्लस पॉजिटिव वाला, ये पाँच कार्बन sp2 हैं, एक कार्बन sp3। ये क्वेश्चन आरपीएससी ने स्कूल लेक्चरर में पूछ रखा है। तो बिल्कुल बेसिक सी चीज़ें हैं, अगर आप बिल्कुल बेसिक पढ़ते जाएंगे तो सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे। क्लियर है? तो ये sp3 हो गया। तो ये क्वेश्चन आरपीएससी ने पूछ रखा है स्कूल लेक्चर में, जब सॉल्व कराऊंगा वहां पर मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, आर्नियम आयन कहते हैं और वीलैंड इंटरमीडिएट कहते हैं। एक तरह से कार्बोकेटाइन ही है, स्पेशल नेम हमने दे दिया, और ये रेजोनेंस शो कर रहा है। अब आप यहाँ देखेंगे पॉजिटिव चार्ज जो है, जो इलेक्ट्रोफाइल है उसके रेस्पेक्ट में, भाई ये इलेक्ट्रोफाइल इसके रेस्पेक्ट में ऑर्थो पैरा ऑर्थो इस पर रहेगा, तो ये ऑर्थो, ये पैरा और ये वापस से ऑर्थो। अब ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर थी, ठीक है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसे बनेगी, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ, यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, फिर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ, यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अब इसका जो रेजोनेंस हाइब्रिड है वो मैंने वहाँ बना दिया। तो हमने क्या देखा, ये इस कार्बन पे क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है, उस पर कोई चार्ज नहीं आएगा, उसके अलावा रेजोनेटिंग फॉर्म में बता दिया और प्लस चार्ज बता दिया, या फिर आप क्या करेंगे, पार्शियल चार्ज लगा देंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान क्या रखना है कि जो पॉजिटिव चार्ज है वो मेटा पे नहीं है, केवल ऑर्थो पैरा पे है। ठीक है, टोटल तीन पोजीशन है, दो ऑर्थो एक पैरा। तो यहाँ पर इसने plus one by three, plus one by three और प्लस वन बाई थ्री लिख दिया। ठीक है, तो जो चार्ज है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे। अब अगर हम बात करें नेक्स्ट स्टेप की, ये तो स्लो स्टेप थी। अब देखिए ये आपको ध्यान इंपॉर्टेंट ये चीज़ है, आर्नियम आयन और वीलैंड इंटरमीडिएट, ये पूछ रखा है एग्जाम में। ठीक है, क्वेश्चन आएगा जब क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप जो है फास्ट स्टेप है। फास्ट स्टेप में क्या है कि ये जो हाइड्रोजन है ये अपने इलेक्ट्रॉन देगा, यहाँ पर बॉन्ड आ जाएगा और ये निकल जाएगा, तो माइनस एच हो जाएगा। अब यहाँ पर मैंने रेजोनेंस हाइब्रिड नहीं बनाया क्योंकि आप उससे एक्सप्लेन नहीं कर पाते, एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ले ली कोई सी भी। ठीक है, ये वाली से अभी आप समझा नहीं पाएंगे, या तो ये ले लीजिए या वो ले लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर इसके इलेक्ट्रॉन के बॉन्ड यहाँ आ गया, हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन के बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गए, और ये H plus के फॉर्म में निकल गया, और ये आपके बॉन्ड आ गया, तो ये प्लस चार्ज हट गया, तो ये H plus हट गया और ये आपके बन गया। क्लियर है? तो यहाँ पर हमने बात करी थी बेंजीन की, तो बेंजीन में हमने क्या देखा कि इलेक्ट्रोफाइल मतलब पॉजिटिव वाला एक चीज़ कॉमन है। अगर आप कोई स्पीसीज है अनसेचुरेटेड है नो डाउट, अनसेचुरेटेड स्पीसीज में अगर आप पॉजिटिव जोड़ेंगे तो ओवरऑल पॉजिटिव चार्ज आएगा और नेगेटिव जोड़ेंगे तो ओवरऑल नेगेटिव आएगा। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि ये न्यूट्रल था, इस पर पॉजिटिव जोड़ा तो ओवरऑल क्या रिजल्ट मिला, पॉजिटिव। ये कॉमन सा कंसेप्ट है। न्यूट्रल में पॉजिटिव जोड़ेंगे तो पॉजिटिव मिलेगा, न्यूट्रल में नेगेटिव जोड़ेंगे तो नेगेटिव मिलेगा, पॉजिटिव में नेगेटिव जोड़ेंगे तो न्यूट्रल मिलेगा, नेगेटिव में पॉजिटिव जोड़ेंगे तो न्यूट्रल मिलेगा। बिल्कुल बेसिक से ही आपको क्लियर होने चाहिए। तो यहाँ पर क्या हुआ, फाइनली क्या हो गया, ये आपको मिल गया। तो हमने क्या देखा कि एक पॉजिटिव ऐड हुआ और एक H plus के फॉर्म में निकल गया, एक H plus निकल गया और एक इलेक्ट्रोफाइल ऐड हो गया। तो यहाँ पर ये हमने बेंजीन की रिएक्शन कराई थी तो वो कहीं पर भी अटैक कर सकता है। अगर मान लीजिए कोई सब्सटीट्यूएंट ऐड करूँ मैं, तो वहाँ पर क्या है कि वो इलेक्ट्रोफाइल कहाँ अटैक करेगा, तो इसको दो तरीके से समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने कहा कि कोई सब्सटीट्यूएंट है Z, ठीक है, ये मैं आपको बता चुका हूँ, वापस से बता देता हूँ कि कोई सब्सटीट्यूएंट है Z, तो अब Z लगने के बाद इलेक्ट्रोफाइल जो है वो अटैक ऑर्थो पे भी कर सकता है, मेटा पे भी कर सकता है और पैरा पे भी कर सकता है। तो कहाँ अटैक करेगा वो डिपेंड करता है कि जो ग्रुप जुड़ा हुआ है उसकी नेचर क्या है, ठीक है, उस पर डिपेंड करेगा। तो वहाँ पर मैंने आपको रेजोनेंस से समझाया था कि अगर ये प्लस are show कर रहा है, मतलब इलेक्ट्रॉन देने वाला है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है कि जो बेंजीन है उस पर क्या होता है, नेगेटिव चार्ज आ जाता है। ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ, तो नेगेटिव चार्ज किस पे आता है, ऑर्थो पे। रेजोनेंस किस पे लगता है, ऑर्थो पैरा पे। तो अगर कोई ग्रुप प्लस are show कर रहा है तो वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, और अगर कोई ग्रुप माइनस are show कर रहा है, अगर कोई ग्रुप क्या कर रहा है, माइनस are show कर रहा है, तो ये यहाँ से यहाँ और इस पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो पॉजिटिव चार्ज ऑर्थो पैरा पे आएगा तो फिर इलेक्ट्रोफाइल ऑर्थो पैरा पे तो अटैक करेगा नहीं, तो कहाँ अटैक करेगा, मेटा पे। ये मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, तो आप चाहें तो प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं रेजोनेंस वाला, वहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या है, दो चीज़ें हैं कि जो ग्रुप है वो प्लस are show कर रहा है या माइनस are show कर रहा है। इसके अलावा हाइपर कॉन्जुगेशन भी आप कह सकते हैं, प्लस एच, ठीक है, वो भी ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, जिसमें मैंने आपको एल्किल ग्रुप बताया था, ठीक है। तो केवल रेजोनेंस से नहीं, आप हाइपर कॉन्जुगेशन से भी देख सकते हैं एल्किल ग्रुप है। अब यहाँ पर ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग और मेटा डायरेक्टिंग हो गया, ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछते हैं कि कौन सा ग्रुप ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है और कौन सा ग्रुप मेटा डायरेक्टिंग है। आपको केवल ये देखना है कि ऑर्थो पैरा में आपको प्लस are वाले ग्रुप चेक करने हैं और मेटा डायरेक्टिंग में आपको माइनस are वाले ग्रुप चेक करने हैं। अब इसमें आप क्या है कि एक तो रेजोनेंस से समझा सकते हैं, दूसरा आप ऐसे समझा सकते हैं कि इलेक्ट्रोफाइल ऐड करने के बाद प्लस चार्ज आ रहा है, तो अगर कोई ग्रुप इलेक्ट्रॉन देने वाला है तो वो इस प्लस चार्ज को क्या करेगा, स्टेबल करेगा। मतलब अगर कोई ग्रुप इलेक्ट्रॉन देने वाला है तो वो इसकी रिएक्टिविटी को बढ़ाने का काम करेगा, क्योंकि स्लो स्टेप में इंटरमीडिएट बन रहा है। अगर इंटरमीडिएट बनने वाली स्टेप स्लो है तो वहाँ पर जितना इंटरमीडिएट स्टेबल होगा उसकी रिएक्टिविटी उतनी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि प्लस चार्ज है तो जो इलेक्ट्रॉन देने वाले ग्रुप है उसकी स्टेबिलिटी को बढ़ाएंगे, रिएक्टिविटी को बढ़ाएंगे।
अगर कोई इलेक्ट्रॉन लेने वाला ग्रुप है तो प्लस चार्ज की स्टेबिलिटी को कम करेंगे और रिएक्टिविटी को क्या कर देंगे, कम कर देंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान क्या रखना है, प्लस चार्ज आ कहाँ रहा है इसके, ऑर्थो और पैरा पे आ रहा है, इसलिए जो ग्रुप आपको लगाना है इलेक्ट्रॉन देने वाला वो ऑर्थो पैरा पे लगाना है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रोफाइल ऑर्थो पैरा पे अटैक करेगा, प्लस are वाला है तो, ठीक है। ये आप देख लेना पिछले वाले जो वीडियोज़ हैं उसमें देख लेना कि जो प्लस are है वो कौन से ग्रुप शो कर रहे हैं, माइनस are कौन से ग्रुप शो कर रहे हैं। तो ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि प्लस are कौन शो कर रहा है, माइनस are कौन शो कर रहा है, या ऐसे नहीं पूछ के पूछते हैं कि कौन से ग्रुप ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है और कौन से ग्रुप मेटा डायरेक्टिंग है। ये मैं आपको एग्जाम्पल करवा चुका हूँ, क्लियर। इसके बाद एक्टिवेटिंग डीएक्टिवेटिंग समझ में आ गया कि कोई ग्रुप इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो उसकी रिएक्टिविटी को बढ़ाएगा। क्यों? क्योंकि अगर कोई इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो इलेक्ट्रोफाइल वहीं अटैक करेगा जहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है। तो अगर कोई इलेक्ट्रॉन देने वाला ग्रुप है तो रिएक्टिविटी ज़्यादा और लेने वाला ग्रुप है तो रिएक्टिविटी कम। तो ये क्लियर हो गया। तो ये रीजनिंग आती है, मैकेनिज्म क्लियर हो गया, आयन क्लियर हो गया, किसकी एक्टिविटी ज़्यादा होगी किसकी, ये क्वेश्चन भी डायरेक्टली पूछता है। चार ऑप्शन देगा कि निम्न में से किसकी रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा है। दूसरा क्वेश्चन क्या होगा, निम्न में से किसकी रिएक्टिविटी सबसे कम है। तो डायरेक्ट रिएक्टिविटी पे क्वेश्चन आता है, ऑर्थोपैरा डायरेक्टिव मेटा डायरेक्टिव पे क्वेश्चन आता है, इस पे क्वेश्चन आता है। तो जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे वहाँ क्लियर हो जाएगा। तो ये आप ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग जो है मैंने मैकेनिज्म वाले पार्ट में बताया था, वहाँ पर आप डिटेल में देख सकते हैं। और इसको हम जब बेंजीन वाला पार्ट पढ़ेंगे एरोमेटिसिटी, वहाँ पर मैं आपको और डिटेल में बता दूंगा। यहाँ पर इतना काफ़ी है। इसके बाद एग्जाम्पल, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार वो क्या करता है, कोई रिएक्शन दे देगा कि ये जो रिएक्शन है ये कौन सी रिएक्शन है। तो जैसे मान लीजिए वो कह देगा फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन है, ये कौन सी रिएक्शन है, तो आंसर ऑप्शन होगा nucleophilic substitution reaction, addition reaction, ETC. तो आंसर क्या होगा, इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन। तो यहाँ पर आपको ध्यान क्या रखना है, एग्जाम्पल जो क्या है, नाइट्रेशन, सल्फोनेशन। अब देखिए नाइट्रेशन और बेंजीन कह सकते हैं या कोई सब्स्टिट्यूएंट होगा तो वो भी चल जाएगा। Nitration, sulphonation, Friedel Craft reaction दो तरीके होती है, एल्काइलेशन और एसाइलेशन, ठीक है। हम डिटेल में पढ़ेंगे एरोमेटिसिटी वाले पार्ट में। हेलोजिनेशन, डायएजो कपलिंग, ये इंपॉर्टेंट है। डायएजो कपलिंग मतलब आपके सिलेबस में डायजोनियम सॉल्ट दे रखे हैं, तो डायएजो कपलिंग में जो डायजोनियम आयन है वो इलेक्ट्रोफाइल का काम करेगा, ये आपको ध्यान रखना है। बात समझ में आई? तो यहाँ पर हम पढ़ क्या रहे हैं, इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन। तो एक तो है आपके बेंजीन या बेंजीन का डेरिवेटिव कह सकते हैं, और उस पर इलेक्ट्रोफाइल अटैक कर रहा है। तो नाइट्रेशन में NO2 plus electrophile है, सल्फोनेशन में SO3 लेते हैं, फ्रीडल क्राफ्ट में या तो आर प्लस होगा या CH3CO plus होगा, हेलोजिनेशन में X plus हो जाएगा। अब डायजोनियम कपलिंग में क्या होता है कि यहाँ पर बेंजीन या आप कह सकते हैं बेंजीन का डेरिवेटिव और इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफाइल जो है वो डायजोनियम आयन होता है। डायजोनियम कपलिंग में क्या है, डायजोनियम आयन इलेक्ट्रोफाइल है, और बेंजीन इसका जो है रिएक्टिविटी इतनी ज़्यादा नहीं होती, ठीक है। ये जो कैटायन है इसकी रिएक्टिविटी इतनी ज़्यादा नहीं है, तो उसके लिए हमको क्या करना होता है, रिएजेंट जो है रिएक्टिव लेना होता है। तो ये बेंजीन की तुलना में ज़्यादा रिएक्टिव है, तो हम नॉर्मली एनिलीन ले लेते हैं। एनिलीन पे क्या करता है, डायजोनियम आयन अटैक करता है और कपलिंग रिएक्शन शो करता है। तो आपसे सिंपल सा पूछेगा डायजोनियम आयन की जो कपलिंग रिएक्शन है वो कौन सी रिएक्शन है? तो आपको ध्यान रखना है कि डायजोनियम आयन की जो कपलिंग रिएक्शन है वो कौन सी रिएक्शन है? इलेक्ट्रोफिलिक Substitution रिएक्शन, क्योंकि ये वाली तो कॉमन है, nitration, nitration, sulphonation, Friedel Craft reaction, halogenation, ये कॉमन है, ये सबको पता है। लेकिन कई बार क्या होता है ये क्लिक नहीं करती। तो डायजोनियम कपलिंग जो है वो कौन सी रिएक्शन है? Electrophilic Substitution रिएक्शन। कौन शो करता है कि जो डायजोनियम आयन के सॉल्ट है उसमें जो डायजोनियम आयन है वो इलेक्ट्रोफाइल का काम करता है, और बेंजीन की रिएक्टिविटी तो कम होती है, बेंजीन पे आप डेरिवेटिव जोड़ दीजिए जैसे एन एच टू, तो एनिलिन जब ये होता है या फिनॉल होता है तो वहाँ रिएक्टिविटी ज़्यादा होती है, तो वो क्या करता है इसके साथ रिएक्शन करता है, और उसको हम कहते हैं कपलिंग रिएक्शन। तो वो कौन सी रिएक्शन है? Electrophilic Substitution रिएक्शन। नेक्स्ट है फ्री रेडिकल Substitution रिएक्शन। देखिए फ्री रेडिकल Substitution रिएक्शन के एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल क्या है? हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन्स, ये कॉमन हमने कह दिया, और इसमें अगर पर्टिकुलर एग्जाम्पल लें तो क्लोरिनेशन ऑफ मीथेन। सबसे कॉमन क्वेश्चन आता है कि हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन या क्लोरिनेशन ऑफ मीथेन कौन सी रिएक्शन का एग्जाम्पल है, तो आंसर क्या आएगा? Free radical Substitution रिएक्शन। इसका दूसरा एग्जाम्पल आप कह सकते हैं पायरोलाइसिस ऑफ एल्केन, वहाँ पर भी क्या हो रहा है? फ्री रेडिकल Substitution रिएक्शन हो रही है। तो अगर वो पूछे पायरोलाइसिस ऑफ एल्केन में कौन सा इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट बन रहा है, तो आप क्या कहेंगे? Free radical. या फिर हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन्स में कौन सा रेडिकल बन रहा है, तो क्या होगा? Free radical. सब चीज़ें जुड़ी हुई आपस में, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब रिएक्शन की बात करें तो C H four plus C L two क्या दे रहा है? C H three C L plus H C L. H C L side product है, हेलो एल्केन हो गया। तो ये जो रिएक्शन है ये डिटेल में हम पढ़ेंगे, जब हम एल्केन वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ भी आ जाएगी, और हेलो एल्केन वाला पढ़ेंगे तो वहाँ भी आ जाएगी। तो देखिए ऑर्गेनिक में चीज़ें बार बार रिपीट होंगी। मैकेनिज्म की बात करें तो स्टेप वन दे रखा है चेन इनिशिएशन स्टेप। अगर इसमें पूरे मैकेनिज्म में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं तो वो आते हैं चेन इनिशिएशन स्टेप पर। किस पे आते हैं? Chain initiation step. क्या क्वेश्चन आता है मैं आपको बता दूँगा। क्लोरीन मॉलिक्यूल है, फोटोकेमिकल कंडीशन ली और ये बन गया रेडिकल। तो अगर आपको ध्यान हो तो मैंने आपको बॉन्ड क्लीवेज बताया था, दो तरह का होता है, होमोलाइसिस और हेट्रोलाइसिस। होमोलाइसिस में क्या होता है? फ्री रेडिकल बनते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान क्या रखना है कि इस पर जो क्वेश्चन आता है मैकेनिज्म में वो इसी स्टेप पे आता है। क्या स्टेप पे आता है कि हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन या फिर हम कहें फ्री रेडिकल Substitution रिएक्शन की जो स्टार्टिंग वाली स्टेप है, चेन इनिशिएशन स्टेप, वो क्या है? तो वहाँ पर आप क्या कहेंगे? होमोलाइसिस हो रहा है, या होमोलाइटिक बॉन्ड क्लीवेज या होमोलाइसिस, समांगी विखंडन आप कह सकते हैं। क्या फॉर्म हो रहा है? Free radical. तो इस तरह से क्वेश्चन आता है कि जो चेन इनिशिएशन स्टेप है वो क्या है? होमोलाइसिस। दूसरा आप क्या कह सकते हैं कि क्या रेडिकल, क्या इंटरमीडिएट बन रहा है, तो आप कहेंगे फ्री रेडिकल। क्लियर? तो ये क्वेश्चन इस पे आता है, ठीक है। जब आप क्वेश्चंस देखेंगे तो वहाँ क्लियर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आता है, इसको हम कहते हैं चेन इनिशिएशन स्टेप। इनिशिएशन का मतलब चेन हम स्टार्ट कर रहे हैं, चेन रिएक्शन हो रही है यहाँ पर। दूसरा है चेन प्रोपोगेशन। अब चेन इनिशिएशन, चेन प्रोपोगेशन और चेन टर्मिनेशन, ये आप कैसे पहचानेंगे? चेन इनिशिएशन वो हो रही है जिसमें रेडिकल बन रहा है, चेन टर्मिनेशन वो है जिसमें रेडिकल रेडिकल आपस में जुड़ रहे हैं और न्यूट्रल मॉलिक्यूल बन रहा है, और चेन प्रोपोगेशन क्या है कि एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल और एक रेडिकल रिएक्शन करके नया रेडिकल और नया मॉलिक्यूल बना रहा है। तो हमने क्या देखा, चेन इनिशिएशन में न्यूट्रल मॉलिक्यूल से रेडिकल बनते हैं, चेन टर्मिनेशन में रेडिकल से न्यूट्रल मॉलिक्यूल बन रहा है, और चेन प्रोपोगेशन में क्या है, एक न्यूट्रल है और एक रेडिकल है, और प्रोडक्ट भी लगभग ऐसा ही है, एक न्यूट्रल और एक रेडिकल। तो यहाँ पर आपको क्लियर हो गया। तो चेन इनिशिएशन में हमने क्या देखा कि न्यूट्रल मॉलिक्यूल जो है वो क्या बना रहा है, रेडिकल बना रहा है। चेन प्रोपोगेशन में आपको क्या करना है कि जो मीथेन है, एल्केन है, उसकी रिएक्शन आपने करा है क्लोरीन रेडिकल के साथ, जो ये बना है। अब ये क्लोरीन रेडिकल से रिएक्शन करेगा तो क्या होगा कि कार्बन हाइड्रोजन का बॉन्ड ब्रेक होगा, तो वहाँ पर Cl किसके साथ जुड़ गया, हाइड्रोजन के साथ, तो ये बन गया सी एच थ्री रेडिकल, तो एच सी एल निकल गया। अब ये जो सी एच थ्री रेडिकल है ये किसके साथ करेगा, न्यूट्रल मॉलिक्यूल के साथ, तो ये रिएक्शन करता है क्लोरीन मॉलिक्यूल के साथ। तो क्या होगा, C H three radical C L molecule के साथ जुड़ेगा और सी एल इस पर जुड़ जाएगा, तो ये बन गया सी एल रेडिकल। तो हो क्या रहा है कि एक रेडिकल न्यूट्रल मॉलिक्यूल से जुड़ रहा है, नया रेडिकल बन रहा है और मॉलिक्यूल बन रहा है। फिर एक रेडिकल दूसरे मॉलिक्यूल से जुड़ रहा है, नया मॉलिक्यूल बन रहा है और रेडिकल बन रहा है। तो ये आपके चेन प्रोपोगेशन है, ये चलती जाती चलती जाती चलती जाती है। उसके बाद है chain termination step. Chain termination step में क्या हो रहा है कि सी एच थ्री और सी एच थ्री रेडिकल, जितने भी रेडिकल है वो आपस में जुड़ जाएंगे। तो रेडिकल रेडिकल जुड़ गया तो ये बन गया, ये रेडिकल ये रेडिकल जुड़ गया तो ये बन गया, और ये रेडिकल ये रेडिकल जुड़ गया तो ये बन गया। क्लियर है? तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि चेन इनिशिएशन में जो आपके हेलोजन मॉलिक्यूल है वो ब्रेक हो रहा है और क्या बन रहा है, फ्री रेडिकल। चेन प्रोपोगेशन में वो हेलोजन रेडिकल एल्केन से रिएक्शन कर रहा है और क्या बना रहा है, सी एच थ्री रेडिकल और एच सी एल। उसके बाद ये जो सी एच थ्री रेडिकल है ये क्लोरीन के साथ रिएक्शन कर रहा है, क्या बना रहा है, सी एच थ्री सी एल और सी एल रेडिकल। यहाँ पर ध्यान रखना कि कई बार क्या करते हैं हम ये वाली रिएक्शन करवा देते हैं नॉर्मली कि भाई सी एच थ्री रेडिकल इससे जुड़ गया, तो ये अगर आप करवाएंगे तो चेन क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी। क्लियर है? तो ये जो मैकेनिज्म है इसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है चेन इनिशिएशन स्टेप पर। दूसरा क्वेश्चन क्या आता है कि हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन कौन सी रिएक्शन का एग्जाम्पल है। इसके अलावा दो तीन क्वेश्चन और बन सकते हैं, थोड़ा सा मैं हिंट दे देता हूँ, डिटेल में हम एल्केन वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। एक तो ये रिएक्टिविटी ऑर्डर पूछता है, तो रिएक्टिविटी ऑर्डर की अगर हम बात करें हेलोजन के सेंस में तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, ये क्वेश्चन एक पूछता है, ये आरपीएससी ने कई बार पूछ रखा है, ठीक है। ये मैं आपको जब एल्केन वाला चैप्टर पढ़ाऊंगा वहां पर भी बता दूंगा। एक क्वेश्चन तो ये पूछता है। दूसरा अगर मैं बात करूं कि यहाँ पर कौन से हाइड्रोजन की रिएक्टिविटी ज़्यादा है, तो वहाँ पर अगर हम बात करें कि कौन सा हाइड्रोजन की रिएक्टिविटी ज़्यादा, मतलब कौन सा हाइड्रोजन जल्दी सब्सटीट्यूट होगा। यहाँ पर हमने क्या करा, एक हाइड्रोजन को सब्सटीट्यूट करके Cl लगा दिया, तो मीथेन में तो हाइड्रोजन का कोई मतलब पता नहीं चल रहा आपको, लेकिन अगर हम बात करें तो three degree, two degree, one degree, अगर हाइड्रोजन के टाइप अलग अलग है तो वहाँ रिएक्टिविटी ऑर्डर होगा three degree, two degree, one degree, ठीक है। तो ये रिएक्टिविटी ऑर्डर है, सिलेक्टिविटी ऑर्डर इसका जस्ट अपोजिट होता है। डिटेल में हम वहाँ पर बात करेंगे आगे। इसके अलावा एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो पूछ रहे हैं एग्जाम में, लेकिन वो आइसोमेरिज्म से रिलेटेड है। क्या क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन ये पूछा सी थ्री एच एट, ये एल्केन है, मतलब प्रोपेन है कहने का मतलब है। सी थ्री एच एट है, इसके मोनोक्लोरो प्रोडक्ट कितने बनेंगे? मोनोक्लोरो प्रोडक्ट का मतलब आपने एक क्लोरीन जोड़ दिया, कितने प्रोडक्ट पॉसिबल हैं? तो आप देखिए दो तरीके से क्वेश्चन है। आपने इसने सी थ्री एच एट लिखा है तो पहले तो आप इसके खुद के आइसोमर बना के देखो, तो क्योंकि सी थ्री एच एट में कोई आइसोमर बन नहीं रहा, सिंपल सा यह है C H three, C H two और सी एच थ्री, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है उसका मीनिंग क्या है? क्वेश्चन का मीनिंग क्या है कि मोनोक्लोरो प्रोडक्ट कितने बन सकते हैं इससे। अब आप इसको ऐसे सॉल्व करो कि इससे आप कितने तरह के रेडिकल बना सकते हो। हमने जब पढ़ा था रेडिकल, तो एक आप बना सकते हो simple C H three, C H two और सी एच टू, एक रेडिकल तो ये था, इसको हमने क्या कह दिया प्रोपाइल रेडिकल। और एक है C H three, C H और सी एच थ्री, एक रेडिकल ये है आइसोप्रोपाइल रेडिकल, इससे दो ही रेडिकल बन रहे हैं। तो यहाँ पर जब इस तरह से क्वेश्चन पूछ रहा है कि मोनोक्लोरो प्रोडक्ट कितने हैं, तो वहाँ पर वो आप उसको इनडायरेक्टली ऐसे समझो कि कितने तरह के रेडिकल पॉसिबल है उससे, ठीक है। तो यहाँ पर कितने हैं, दो, तो आंसर क्या हो जाएगा दो। अगर मान लीजिए तीन की जगह चार दे देता कार्बन, तो चार में क्या होता कि जब आप रेडिकल बनाते तो C H three, C H two, C H two और सी एच टू। अब चार में प्रॉब्लम क्या आ जाती है कि चार में जब आप एल्केन बनाएंगे तो दो तरह के बनेंगे, क्लियर है। तो चार में जब आप एल्केन बनाएंगे तो या तो ये वाला एल्केन होगा C H three, C H two, C H two और सी एच थ्री, और या फिर ऐसे होगा C H three, C H, C H three और सी एच थ्री, ये वाला, क्लियर है। ये चार कार्बन है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर वो तीन दे रहा है तो पहले तो क्या करो, जितने एल्केन बन सकते हैं वो बनाओ, और उसके बाद उस एल्केन से कितने रेडिकल बन सकते हैं वो बनाओ। तो अगर मैंने कहा तीन कार्बन है तो इससे एक ही एल्केन बन सकता है प्रोपेन, और यहाँ पर आप देखेंगे कि एक वैलेंसी ये पॉसिबल है, एक वैलेंसी ये पॉसिबल है, तो कितने रेडिकल बन गए, दो, एक ये रहा और एक ये रहा। अगर चार कार्बन है तो चार कार्बन में आपके एक तो ये बन जाएगा ब्यूटेन, एक आइसोब्यूटेन बन जाएगा। अब यहाँ पर आप देखो रेडिकल कितने पॉसिबल है, तो यहाँ पर आप देखेंगे एक तो ये पॉसिबल है इस पोजीशन पे, एक ये पॉसिबल है इस पोजीशन पे, दो तो ऊपर वाले से बन गए, इसमें एक इससे पॉसिबल है और एक इससे पॉसिबल है। तो अगर आपसे इस टाइप का क्वेश्चन पूछता है कि भाई ये आपके हैं, या तो वो देखिए या तो केवल इस टाइप से फॉर्मूला देगा तो जितने तरह के आपके मेन एल्केन बनेगा वो प्लस उससे रेडिकल, या फिर वो सिंपल क्या दे दे कि भाई ये ब्यूटेन है, लिख के दे दे कि ये ब्यूटेन है, एन ब्यूटेन है, इससे कितने मोनो मोनोक्लोरो प्रोडक्ट बनेंगे, तो इससे तो दो ही बन रहे हैं। लेकिन अगर वो फॉर्मूला देता है सी फोर एच टेन, तो फिर आप क्या करो, ये वाला एल्केन भी बनाओ और ये वाला एल्केन भी बनाओ, और उसके बाद उससे कितने रेडिकल बन रहे हैं वो करो। अगर पाँच दे दिया तो पाँच में आपके कितने एल्केन बन रहे हैं, एक तो ये बन रहा है पेंटेन सिंपल, एक आपके ये बन रहा है आइसोपेंटेन, और एक आपके बन रहा है नियोपेंटेन। तो आप क्या करो कि अगर टोटल पूछ रहा है तो पहले तो एल्केन बनाओ और उस एल्केन में देखो कि कितनी जगह वैलेंसी पॉसिबल है, कितने रेडिकल बन सकते हैं। तो इसमें अगर आप देखोगे तो एक ये बन जाएगा, एक ये बन जाएगा और एक ये बन जाएगा, तीन तो ये बन गए। इसमें अगर आप देखोगे तो एक ये बन जाएगा, ये और ये पोजीशन सेम है, एक ये बन जाएगा, एक ये बन जाएगा और एक ये बन जाएगा। ठीक है, चेक कर लेना, अगर मुझसे कोई गलती हो गई है तो वो आप मुझे बता देना कमेंट बॉक्स में कि भाई मुझसे कुछ रह गया या कुछ एक्स्ट्रा ऐड हो गया, कई बार हो जाता है, रह जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये हो गया, तो ये पोजीशन सेम है तो चार तरह के रेडिकल हो गए। इसके अलावा इसमें एक ही पोजीशन है, तो इससे ओवरऑल आपके प्रोडक्ट हो जाएंगे। तो इस तरह के क्वेश्चन RPSC ने स्कूल लेक्चर में पूछ रखे कि भाई ये जो कंपाउंड है या ये जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है, जैसे सी फाइव एच टेन कह दो आप, सी फाइव एच ट्वेल्व कह दो, कि इससे टोटल कितने मोनोक्लोरो प्रोडक्ट बनेंगे। तो इसकी आप प्रैक्टिस कैसे करो कि जो भी फॉर्मूला दे रखा है, अगर वो केवल फॉर्मूला दे रखा है तो उससे जितने तरीके के एल्केन बन सकते हैं वो बनाओ, और उसके बाद उससे कितने तरीके के रेडिकल बन सकते हैं वो बनाओ, तो वो आपका आंसर सॉल्व हो जाएगा। और ऐसे क्वेश्चन जो है अगर आप पहले से ही उसको याद कर लें तो ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, क्योंकि कई बार क्या होता है जब हम सॉल्व करते हैं तो हमसे कोई ना कोई छूट जाता है, तो वहाँ पर क्या है कि गलती होने के चांस ज़्यादा होते हैं। नेक्स्ट है Addition Reaction. नाम से ही पता चल रहा है कि कुछ ऐड होगा तभी नाम पड़ा है Addition Reaction. तो Addition Reaction में क्या होता है कि जो सबस्ट्रेट है उसमें कुछ ऐड होता है, निकलता कुछ नहीं है, उसको हम Addition Reaction कहते हैं। यहाँ पर क्या दे रखा है, in these types of reaction one pi bond is break broken and two new sigma bonds are formed. तो इससे एक चीज़ क्लियर हो गई कि Addition Reaction कहाँ होगा, जहाँ पर पाई बॉन्ड प्रेजेंट हो गया, मतलब अनसैचुरेटेड कंपाउंड। पाई बॉन्ड का मतलब मल्टीपल बॉन्ड, मल्टीपल बॉन्ड का मतलब अनसैचुरेटेड कंपाउंड, मतलब डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होना चाहिए। वहां पर क्या होगा, पाई बॉन्ड ब्रेक होगा और सिग्मा बॉन्ड फॉर्म होंगे। इसको एग्जाम्पल से समझे तो ए डबल बॉन्ड बी है, तो डबल बॉन्ड में मैंने आपको बता रखा है कि एक सिग्मा और एक पाई है, प्लस दूसरा हमने कोई मॉलिक्यूल ले लिया एक्स वाई। तो यहाँ पर क्या होगा कि हम ये जो हमने कहा कि एक पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, तो वो हम सबस्ट्रेट के रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर देखेंगे तो ये भी तो ब्रेक होता ही है, लेकिन हम सबस्ट्रेट के रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। तो सबस्ट्रेट में क्या है, एक सिग्मा एक पाई है, तो यहाँ पर क्या हुआ, एक पाई बॉन्ड ब्रेक हो गया, तो पाई बॉन्ड ब्रेक हो गया तो डबल की जगह क्या रह गया, सिंगल रह गए। अब यहाँ पर सिंगल है तो दो न्यू, दो सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हो रहे हैं नए, कैसे, एक ये वाला और एक ये वाला, ए के साथ एक्स हो गया और बी के साथ वाई हो गया। तो देखा जाए तो यहाँ पर ये भी सिग्मा बॉन्ड ब्रेक हुआ, लेकिन अगर इसके रेस्पेक्ट में बात करें तो एक पाई बॉन्ड ब्रेक हुआ और दो सिग्मा हो गए। और ओवरऑल हमने क्या देखा कि जो सबस्ट्रेट है उसमें नया मॉलिक्यूल क्या हो गया, जुड़ गया, एक्स्ट्रा कुछ नहीं निकला है। तो Addition Reaction में क्या है कि दो आपके स्पीसीज रिएक्शन करेंगे और फाइनल प्रोडक्ट क्या बनेगा, एक। नॉर्मल सी बात है, क्लियर है। यहाँ पर एक एक्सेप्शन आपको बता दूं कि नॉर्मली हमने क्या कहा कि पाई बॉन्ड ब्रेक होता है, मतलब unsaturated compound addition reaction show करते हैं। साइक्लोप्रोपेन जो है उसमें आपके पाई बॉन्ड नहीं है, लेकिन फिर भी वो क्या है, Addition Reaction शो करता है। क्या शो करता है, Addition Reaction. तो साइक्लोप्रोपेन Addition Reaction शो करता है, ये आपको ध्यान रखना है, clear. Cyclopropane addition reaction show करता है, अनसैचुरेशन का टेस्ट भी देता है। उसका कारण क्या है कि इसकी स्टेबिलिटी जो है काफ़ी कम है, क्योंकि इसमें रिंग स्ट्रेन जो है बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पर बेयर स्ट्रेन थ्योरी के अकॉर्डिंग इसमें सबसे ज़्यादा स्ट्रेन है, इसलिए इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा नहीं है, तो ये Addition Reaction शो करता है, अनसैचुरेशन का टेस्ट भी देता है, क्लियर। तो ये क्वेश्चन आता है कि सबसे ज़्यादा स्ट्रेन किस में प्रेजेंट है, तो साइक्लोप्रोपेन जो है उसमें सबसे ज़्यादा स्ट्रेन प्रेजेंट है। साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन, साइक्लोपेंटेन को कंपेयर करें तो ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो एक नॉर्मल सा कंसेप्ट है कि जो अनसेचुरेटेड कंपाउंड है वो Addition Reaction शो कर रहे हैं, ये एक डिफरेंट एग्जाम्पल है या एक्सेप्शन आप कह सकते हो, तो ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर? Addition Reaction के टाइप्स की बात करें तो जैसे आपके Substitution में था वैसे एडिशन में है। तीन तरह के दे रखे हैं, nucleophilic addition reaction, electrophilic addition reaction and free radical addition reaction. तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रहना चाहिए कि कौन सी रिएक्शन कौन शो करता है। तो न्यूक्लियोफिलिक Addition Reaction जो है वो कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है कार्बोनिल कंपाउंड्स की, और भी शो करते हैं लेकिन सबसे कॉमन जो है वो यही है। कार्बोनिल कंपाउंड क्या शो करते हैं? Nucleophilic Addition Reaction. कारण क्या है कि इस पर डेल नेगेटिव है, इस पर डेल पॉजिटिव है। ठीक है, तो न्यूक्लियोफाइल जो है वो कार्बन पे अटैक करता है क्योंकि इस पर पॉजिटिव चार्ज है। कार्बन की नेचर इलेक्ट्रोफिलिक है, ऑक्सीजन की नेचर न्यूक्लियोफिलिक है। स्कूल लेक्चर में क्वेश्चन पूछ रखा है। तो यहाँ पर अगर आपसे कोई पूछे कि न्यूक्लियोफिलिक Addition Reaction कौन शो करता है तो आंसर क्या आएगा? Carbonyl compounds. Carbonyl के कंपाउंड का कोई एग्जाम्पल देके पूछ लेगा कि ये कौन से टाइप की रिएक्शन है, तो आंसर क्या आएगा? Nucleophilic Addition Reaction. और एग्जाम्पल हम देख लेंगे डिटेल में जब इसको हम पढ़ेंगे। इसके बाद इलेक्ट्रोफिलिक Addition Reaction किसका एग्जाम्पल है? Simple carbon carbon double bond या एल्कीन कह सकते हो आप, या फिर आप कह सकते हो एल्काइन। ठीक है, रिएक्टिविटी एक्चुअल में एल्कीन की ज़्यादा होती है, तो नॉर्मली कोई पूछे इलेक्ट्रोफिलिक Addition Reaction किसकी कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है, तो आप कह सकते हो एल्कीन की। क्लियर? थर्ड है फ्री रेडिकल Addition Reaction. अब free radical addition reaction normally देखा जाए तो किसी की कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन हम नहीं कह सकते, लेकिन एग्जाम्पल पूछे तो होता क्या है कि जब हम एल्कीन में एडिशन कराते हैं तो नॉर्मल कंडीशन में एडिशन कराते हैं तो वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन कहलाता है। लेकिन अगर हमने फ्री रेडिकल की कंडीशन ले रखी है तो वहाँ पर ये फ्री, जैसे मान लीजिए परऑक्साइड ले रखा है तो वो फ्री रेडिकल एडिशन की कंडीशन है, तो वहाँ पर परऑक्साइड की प्रेजेंस में अगर हम एडिशन करा रहे हैं एल्कीन में तो वो किसमें जाएगा? फ्री रेडिकल Addition Reaction में। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि किसकी कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन कौन सी है या किसका एग्जाम्पल कौन सा है। तो ये आपके तीन तरह के हैं, addition reaction, nucleophilic addition reaction, electrophilic addition reaction and free radical addition reaction. Addition reaction में सबसे पहले बात करते हैं न्यूक्लियोफिलिक Addition Reaction की। जैसे कि मैंने आपको बताया कि न्यूक्लियोफिलिक Addition Reaction किसकी कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है? कार्बोनिल कंपाउंड्स की। कार्बोनिल कंपाउंड का मतलब क्या है? Aldehyde and ketone. Mechanism की अगर हम बात करें तो ये कार्बोनिल कंपाउंड है, सी डबल बॉन्ड ओ है और ये दो वैलेंसी शो कर दी। अगर आर और एच होगा तो एल्डिहाइड हो जाएगा और आर और आर होगा तो क्या हो जाएगा? कीटोन हो जाएगा। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो जो कार्बोनिल कंपाउंड है उसमें दो तीन सिग्मा और एक पाई बॉन्ड है। जैसे अगर हम कार्बन की बात करें तो एक दो तीन सिग्मा और एक पाई, तीन सिग्मा और एक पाई जो है वो कौन सी, कौन से हाइब्रिडेशन की कंडीशन है? एस पी टू की। तो यहाँ पर कार्बन का हाइब्रिडेशन क्या होगा? एस पी टू। जैसे सिंपल आपसे पूछ ले कार्बन कंपाउंड में कार्बन का हाइब्रिडेशन क्या होगा, तो ये आपको पता होना चाहिए एस पी टू। अब एस पी टू हाइब्रिडेशन होने से क्या हुआ कि यहाँ पर जो इसकी स्ट्रक्चर है वो क्या हो जाएगी, trigonal planar. Trigonal planar structure होने से मतलब प्लेनर स्ट्रक्चर होगी तो अब जो अटैक होगा वो यहाँ से भी हो सकता है और यहाँ से भी, मतलब फ्रंट साइड से भी अटैक हो सकता है और बैक साइड से भी अटैक हो सकता है, दोनों साइड से अटैक हो सकता है। तो यहाँ पर जैसे कि हमने देखा था एस एन आपके जो वन था वहाँ कार्बोकेटाइन बन रहा था, और कार्बोकेटाइन क्योंकि प्लेनर होता है तो दोनों साइड से अटैक होता है, तो क्या बन रहा था, रेसमिक मिक्सचर। वही कंडीशन यहाँ भी हो सकती है अगर ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड बनता है तो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये आपके प्लेनर है, न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा दोनों साइड से। अब यहाँ पर ये अटैक करेगा किस पे, ये इसको हम कहते हैं रीजियो सिलेक्टिविटी। रीजियो सिलेक्टिविटी मतलब कहाँ अटैक कर रहा है वो कैसे डिसाइड होगा। तो ये मैंने आपको बताया था इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट में कि अगर हेटेरो दो डिफरेंट एटम के बीच में पाई बॉन्ड है तो इलेक्ट्रॉन हमेशा कहाँ शिफ्ट होंगे, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा किसकी है, ऑक्सीजन की, तो इलेक्ट्रॉन हो गया ऑक्सीजन पे, तो इस पर नेगेटिव आ गया, इस पर पॉजिटिव आ गया। न्यूक्लियोफाइल पे नेगेटिव है तो ये कहाँ अटैक करेगा, पॉजिटिव पे, तो ये यहाँ जुड़ गया, तो ये जुड़ गया न्यूक्लियोफाइल कार्बन पे और ऑक्सीजन पे माइनस आ गया, ये हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये अटैक हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, इलेक्ट्रोफाइल जिस पे पॉजिटिव चार्ज है वो किस पे जुड़ जाएगा, ऑक्सीजन पे। तो ओवरऑल हमने क्या देखा कि कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन जो था वो बॉन्ड टूटा, एक कार्बन पे जुड़ गया और एक ऑक्सीजन पे जुड़ गया। कार्बन पे जुड़ जाएगा नेगेटिव वाला पार्ट और ऑक्सीजन पे जुड़ जाएगा पॉजिटिव वाला पार्ट। अब अगर मान लीजिए चारों वैलेंसी डिफरेंट है तो ये क्या बन जाएगा ऑप्टिकली, मतलब ये आपके किरल कार्बन है। अब क्योंकि दोनों साइड से अटैक हो सकता है तो ये रेसमिक मिक्सचर बनेगा कि अगर ये किरल कार्बन होता है तो क्या बन जाएगा, रेसमिक मिक्सचर। हालांकि ये पूछते नहीं है लेकिन कंसेप्ट क्लियर करने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। रेसमिक मिक्सचर का मतलब दो इनेंशियोमर बन जाएंगे। अब इनेंशियोमर क्या होते हैं, मिरर इमेज आइसोमर होते हैं, ठीक है। तो अगर किरल कार्बन है तो ये रेसमिक मिक्सचर बनेगा क्योंकि दोनों साइड से आपने अटैक करवाया। अब आगे अगर हम बात करें तो मैकेनिज्म की बात हो गई। कार्बन जो है उस पर पॉजिटिव चार्ज है, मतलब उसकी क्या नेचर है, इलेक्ट्रोफिलिक नेचर है, और ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है तो उसकी क्या नेचर है, न्यूक्लियोफिलिक। ये क्वेश्चन आरपीएससी ने पूछा है। देखिए बिल्कुल बेसिक सी चीज़ें पूछ लेते हैं, लेकिन हर चीज़ें अगर आपको याद नहीं भी है तो भी कंसेप्ट अगर आपकी क्लियर है तो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे आप पता लगा सकते हैं भाई न्यूक्लियोफाइल कार्बन पर अटैक कर रहा है, तो न्यूक्लियोफाइल कभी भी न्यूक्लियोफाइल पर अटैक करता नहीं है, किस पर अटैक करेगा, इलेक्ट्रोफाइल। तो कार्बन की नेचर क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक, आसानी से आप कर सकते हैं। तो ये स्टेप स्लो है और ये स्टेप क्या है, फास्ट है। अब अगर हम बात करें एग्जाम्पल की पर्टिकुलर, तो ये हमने एग्जाम्पल ले लिया कि एसिटल्डिहाइड ले लिया, एसिटल्डिहाइड की रिएक्शन कराई एच सी एन के साथ। तो एच सी एन के साथ जब रिएक्शन कराई तो ये क्या हो गया, प्रोडक्ट फाइनली क्या हो गया, एक ओ एच हो गया, क्योंकि आपने देखा कि ओ पे क्या होगा, पॉजिटिव पार्ट जो, जो कि यहाँ पर क्या है एच, और कार्बन पे क्या होगा, नेगेटिव पार्ट जो कि क्या है यहाँ पर सी एन। इसको हम कहते हैं साइनोहाइड्रिन। सबसे कॉमन एग्जाम्पल है, क्या है, सबसे कॉमन एग्जाम्पल है किसका, न्यूक्लियोफिलिक Addition Reaction का। तो हमने क्या कहा कि कार्बोनिल कंपाउंड की रिएक्शन एच सी एन से करा रहे हैं और क्या फॉर्म हो रहा है, साइनोहाइड्रिन। ये किसका एग्जाम्पल है, न्यूक्लियोफिलिक Addition Reaction का। और भी एग्जाम्पल आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जो सबसे कॉमन एग्जाम्पल है वो मैंने यहाँ पर आपको बता दिया, क्योंकि वो क्वेश्चन देता है। जैसे वो डायरेक्ट पूछ ले कि भाई कार्बोनिल कंपाउंड की कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन क्या है, तो आप कहेंगे न्यूक्लियोफिलिक Addition Reaction, या फिर वो कहेगा कि कार्बोनिल कंपाउंड की रिएक्शन करे एच सी एन के साथ, कौन सी रिएक्शन है, न्यूक्लियोफिलिक Addition Reaction. या वो कह देगा कि फॉर्मेशन ऑफ साइनोहाइड्रिन, कुछ भी नहीं कहेगा कि किससे बना रहे हैं, फॉर्मेशन ऑफ साइनोहाइड्रिन कौन सी रिएक्शन है, तो आप क्या कहेंगे, न्यूक्लियोफिलिक Addition Reaction.
तो ये कॉमन एग्जाम्पल है, और भी एग्जाम्पल जो हो सकते हैं वो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन के हो सकते हैं, तो आप और ऐड कर लेना इसमें। अब यहाँ पर इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है वो होता है रिएक्टिविटी ऑर्डर का, कि किसकी रिएक्टिविटी ज़्यादा होगी और किसकी कम होगी। तो रिएक्टिविटी ऑर्डर मैंने आपको पहले पढ़ा रखा है, वापस से बता देता हूँ कि यहाँ पर कार्बन जो है उस पर न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है। यहाँ पर कार्बन जो है उस पर कौन अटैक कर रहा है, न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। तो यहाँ पर दो फैक्टर इसको कंट्रोल करते हैं रिएक्टिविटी ऑर्डर को। एक फैक्टर है इलेक्ट्रॉनिक, कार्बन पे जितना प्लस चार्ज ज़्यादा होगा उसकी रिएक्टिविटी उतनी ज़्यादा होगी, या इसको मैं उल्टा कर दूँ, क्यों? क्योंकि कार्बन पे प्लस चार्ज जितना कम होगा उसकी रिएक्टिविटी क्या होगी, उतनी ही। कार्बन पे प्लस चार्ज जितना ज़्यादा होगा आसानी से अटैक हो जाएगा, इसका मतलब उसकी रिएक्टिविटी ज़्यादा है। तो अगर कोई ग्रुप प्लस चार्ज को बढ़ा रहा है तो रिएक्टिविटी को बढ़ाएगा, और अगर प्लस चार्ज को कम कर रहा है तो रिएक्टिविटी को कम करेगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ये फॉर्मल्डिहाइड है, एच है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, और ये सी एच थ्री क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन देने का काम कर रहा है। तो इलेक्ट्रॉन अगर ये दे रहा है तो इसके प्लस चार्ज को क्या कर रहा है, कम कर रहा है। प्लस चार्ज को कम कर रहा है तो इसकी जो अटैक होगा न्यूक्लियोफाइल का वो इतनी जल्दी से नहीं होगा। अब एक चीज़ और ध्यान रखना, यहाँ पर हमने क्या देखा कि प्लस चार्ज को कम कर रहा है तो रिएक्टिविटी क्या हो रही है, कम हो रही है। अब आप देखेंगे कि वहाँ पर हमने देखा था कि जो इंटरमीडिएट है उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है तो रिएक्टिविटी ज़्यादा होती है, जबकि यहाँ पर प्लस चार्ज कम हो रहा है तो रिएक्टिविटी कम हो रही है। ध्यान क्या रखना कि यहाँ पर ये स्लो स्टेप है और ये फास्ट है, तो सारा जो डिसाइडिंग फैक्टर है वो किस पे होता है, स्लो स्टेप पे। क्लियर है। अब आपको दो फैक्टर क्या ध्यान रखना है कि अगर कोई ग्रुप इलेक्ट्रॉन दे रहा है रिएक्टिविटी को कम करेगा, या फिर अगर कोई ग्रुप बड़ा है, बल्कि ग्रुप है, तो वो क्या करेगा, रिएक्टिविटी को कम करेगा। क्यों? क्योंकि जब अटैक होगा तो अगर ये बल्कि ग्रुप है तो ये इसको क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। तो आप तो क्या करो, दो फैक्टर हैं, बाकी आप पुराने वीडियो में देख लेना, प्रीवियस जो वीडियोस हैं उसमें आपको क्लियर मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, एच है, कोई इफेक्ट नहीं लग रहा, C H three plus I लगा रहा है, इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो इस पर प्लस चार्ज कम हो गया तो न्यूक्लियोफाइल आसानी से अटैक नहीं करेगा। अब यहाँ पर क्या है, ये जो ग्रुप है बल्कि भी है और इलेक्ट्रॉन भी ज़्यादा दे रहा है, प्लस आई इफेक्ट इसका ज़्यादा है, तो यहाँ यहाँ पर क्या होगा कि ये इसकी रिएक्टिविटी क्या हो जाएगी, और कम हो जाएगी, क्योंकि ये बल्कि भी और इलेक्ट्रॉन भी दे रहा है। फिर जैसे जैसे आप कार्बन बढ़ाते जाएंगे बल्कीनेस बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया, ठीक है, इलेक्ट्रॉन दे रहा है, और अगर आप इसकी ब्रांचिंग कर देंगे तो और बल्कि हो जाएगा, क्योंकि ये तो अभी स्टेट चेंज है, ये अब ब्रांच के फॉर्म में। तो हमने क्या देखा कि जैसे जैसे मैं क्या कर रहा हूँ, एल्डिहाइड की बात कर रहा हूँ पहले, केवल एल्डिहाइड की, एल्डिहाइड की रिएक्टिविटी ज़्यादा होती है किससे, कीटोन से। तो एल्डिहाइड में हमने क्या लिया, एलिफेटिक एल्डिहाइड। तो आपके ऑर्डर क्या होता है, एलिफेटिक एल्डिहाइड के सबसे ज़्यादा, फिर एरोमेटिक एल्डिहाइड, फिर एलिफेटिक कीटोन, फिर एरोमेटिक कीटोन। तो ये हमने एलिफेटिक एल्डिहाइड लिया, उसमें जिसमें ग्रुप सबसे छोटे हैं उसकी रिएक्टिविटी ज़्यादा, जैसे जैसे आप ग्रुप बढ़ा रहे हो रिएक्टिविटी कम हो रही है। इसके बाद आपने क्या देखा, ये एलिफेटिक हो गए, उसके बाद हमने ले लिया एरोमेटिक बेंजल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड के बाद आपने ले लिया कीटोन, कीटोन में एसीटोन है, दो सी एस थ्री है, उसके बाद ये आपके ब्यूटे, अब ये हो गया प्रोपेनोन और ये हो गया ब्यूटेनोन। अब ब्यूटेनोन में चार कार्बन है, तो यहाँ पर कार्बन सेकंड पोजीशन पे आ सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है या कोई डाउट नहीं है और कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन अगर हम पेंटेनोन की बात करें तो एक तो है टू पेंटेनोन और एक है थ्री पेंटेनोन। तो यहाँ पर क्या है कि दोनों साइड बल्कि ग्रुप है, तो ये आपको क्या है कंफ्यूज कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि कार्बन की संख्या सेम है। तो ये आप ध्यान रखना कि थ्री पेंटेनोन की रिएक्टिविटी कम है किससे, टू पेंटेनोन से। ये क्वेश्चन भी आरपीएससी ने पूछ रखा है, इसलिए मैंने आपको यहाँ मेंशन कर दिया। उसके बाद एसिटोफिनोन और उसके बाद बेंजोफिनोन। तो हमने क्या देखा, सिंपल ऑर्डर क्या है, फॉर्मल्डिहाइड, उसके बाद एलिफेटिक एल्डिहाइड, उसके बाद एरोमेटिक एल्डिहाइड, उसके बाद एलिफेटिक कीटोन, उसके बाद एरोमेटिक कीटोन। तो ये सिंपल ऑर्डर है और यहाँ पर आप देखेंगे कि ग्रुप जितना बल्कि होगा रिएक्टिविटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और ये आपके एग्जाम में आरपीएससी ने पूछ रखा है, क्योंकि यहाँ पर क्या है थोड़ा सा आपको कन्फ्यूजन हो सकता है, लेकिन अगर कोई चीज़ आपकी पड़ी हुई होती है तो वहाँ पर आप उसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट है इलेक्ट्रोफिलिक Addition Reaction. देखिए electrophilic addition reaction characteristic reaction होती है किसकी, एल्कीन एंड एल्काइन, या आप कह सकते हो अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। मैकेनिज्म की बात करें तो देखिए मैकेनिज्म को हम कैसे समझ सकते हैं कि ये एल्कीन है, ठीक है, carbon carbon double bond, electrophile attack कर रहा है इस कार्बन पे, तो देखिए इलेक्ट्रॉन इस कार्बन पे आया तो इस पर नेगेटिव चार्ज, इस पर पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव पे पॉजिटिव ने अटैक कर दिया, तो प्लस माइनस ऐड हो गया, इस पर क्या रह गया, पॉजिटिव चार्ज, तो ये पॉजिटिव चार्ज हो गया और कार्बन पे क्या जुड़ गया, इलेक्ट्रोफिलिक पार्ट जुड़ गया, मतलब पॉजिटिव पार्ट जुड़ गया। यहाँ पर आप देखेंगे कि इंटरमीडिएट क्या बन रहा है, कार्बोकेटाइन, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, तो इंटरमीडिएट आपको ध्यान रखना है कि कौन से मैकेनिज्म में क्या बनता है। इसके बाद सेकंड स्टेप जो है वो फास्ट स्टेप है, ये स्लो है, ये फास्ट है। न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है पॉजिटिव वाले पार्ट पे, तो प्लस माइनस जो जुड़ जाएंगे, तो ये कार्बन पे आपने देखा एक पे पॉजिटिव जुड़ गया और एक पे नेगेटिव जुड़ गया। अब इंपॉर्टेंट कई बार क्या हो जाता है कि किस पे पॉजिटिव जुड़ेगा और किस पे नेगेटिव जुड़ेगा। अगर दोनों तरफ एनवायरनमेंट सेम है, जैसे मान लीजिए मैंने कह दिया C H two double bond C H two, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, दोनों साइड का एनवायरनमेंट सेम है, तो पॉजिटिव किसी पे भी जोड़ दो, नेगेटिव किसी पे भी जोड़ दो। लेकिन अगर एनवायरनमेंट सेम नहीं है, C H three C H double bond C H two, तो एनवायरनमेंट सेम का मतलब ऐसे करके देख लो दोनों साइड आपको सेम दिख रहा है क्या, दोनों साइड सेम दिख रहा है मतलब एनवायरनमेंट सेम है, इसको सिमेट्रिकल एल्कीन कहते हैं। दोनों साइड सेम नहीं दिख रहा तो इसको अनसिमेट्रिकल या एसिमेट्रिकल एल्कीन कह सकते हैं। तो यहाँ पर जब अनसिमेट्रिकल एल्कीन है तो वहाँ पर क्या है कि किस पे पॉजिटिव जुड़ेगा और किस पे नेगेटिव, वे पॉजिटिव इस पे जुड़ेगा या पॉजिटिव इस पे जुड़ेगा या नेगेटिव इस पे जुड़ेगा, ये आपको ध्यान रखना होता है। ये आप मैकेनिज्म से आसानी से समझ सकते हो। कैसे, कि ये हमने एग्जाम्पल भी ले लिया इसको समझाने का कि ये आपके प्रोपीन है, C H three C H double bond C H two plus H C L. तो जब आपने इसकी रिएक्शन कराई तो आपने क्या देखा, एक पे एच जुड़ेगा और एक पे सी एल जुड़ेगा। अब यहाँ पर क्या है, सी एल इस पे भी जुड़ सकता है और सी एल इस पे भी जुड़ सकता है, दोनों पे जोड़ दिया हमने, सी एल इस पे और सी एल इस पे। लेकिन यहाँ पर दोनों प्रोडक्ट बराबर मात्रा में नहीं बनते, एक ज़्यादा बनता है और एक कम बनता है। ये वाला मेजर है मतलब ज़्यादा बन रहा है और ये वाला माइनर है कम बन रहा है। अब ये ऐसा क्यों है, कौन सा ज़्यादा बनेगा कौन सा कम बनेगा, ये कैसे समझें? ये अगर हम इसको वापस से मैकेनिज्म देखें तो उससे और क्लियर हो जाएगा। ये तो सिंपल मैकेनिज्म था, इसमें हमने एक नीचे वाले के लिए भी इसमें मैकेनिज्म देख लेते हैं। अब मैकेनिज्म क्या है, ये मैंने आपको इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट में बताया था। क्या बताया था कि अगर डबल बॉन्ड जो है डिफरेंट एटम पे है तो वहाँ तो उसकी डायरेक्शन फिक्स है कि इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएंगे, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। लेकिन अगर मान लीजिए ऐसा है कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, तो वहाँ पर आपके जो इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होंगे वो कैसे होंगे कि ये सी एच थ्री क्या है, इलेक्ट्रॉन देने का काम करता है, तो जब ये इलेक्ट्रॉन देगा तो ये इलेक्ट्रॉन कहाँ शिफ्ट हो जाएंगे, यहाँ पर।
ठीक है। या फिर आप इसको कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी से भी समझ सकते हैं, कैसे भी समझ लीजिए, इंडक्टिव इफेक्ट से समझ लीजिए या कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी से समझ लीजिए। कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी भी आप इंडक्टिव इफेक्ट से लगा रहे हैं। तो आपने क्या देखा, ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो गया, तो यहाँ नेगेटिव यहाँ पॉजिटिव, नेगेटिव पे गया जुड़ गया पॉजिटिव, यहाँ पर पॉजिटिव आ गया। तो ये पॉसिबिलिटी किसकी है, मोर स्टेबल की। टू डिग्री कार्बोकैटायन क्या होता है, मोर स्टेबल। और यहाँ पर अगर इसका रिवर्स करें कि भाई ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो जाए, ये पाथ ए हो गया, ये मैंने कहा पाथ बी, ये इलेक्ट्रॉन कहाँ शिफ्ट कर दिया मैंने, यहाँ से यहाँ, ये पाथ बी हो गया। तो पाथ बी में क्या होगा, इस पर नेगेटिव, इस पर पॉजिटिव, नेगेटिव पे प्लस जुड़ गया, इस पर पॉजिटिव आ गया, तो ये क्या है, लेस स्टेबल है, वन डिग्री है, तो इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है मोर स्टेबल की। फिर मोर स्टेबल की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है तो मोर स्टेबल पे आपने सी एल माइनस जोड़ दिया, तो ये क्या बन गया, मेजर। लेस स्टेबल पे जोड़ते तो क्या बन जाता, माइनर, जो कि मैंने लिख रखा है। तो मेजर और माइनर बन गया। तो आपको करना क्या है कि आपको जब आप मैकेनिज्म देखें तो आपको क्या करना है, मोर स्टेबल कार्बोकैटायन बनाना है। तो जिसमें मोर स्टेबल कार्बोकैटायन जो बनेगा उसी से क्या होगा, मेजर प्रोडक्ट बनेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर स्लो स्टेप जो है वो क्या है, कार्बो इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन है। तो जब भी इंटरमीडिएट फॉर्म होता है स्लो स्टेप में, वहाँ पर उस इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी का जो ऑर्डर है वही उसकी रिएक्टिविटी का ऑर्डर होता है, ठीक है। अगर मान लीजिए गलती से ये वाला स्लो स्टेप होता तो फिर आंसर उल्टा हो जाता, वहाँ पर जितना स्टेबल होता उसकी रिएक्टिविटी कम हो जाती है। ये आपके बेसिक सी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो हमने क्या देखा कि जो मोर स्टेबल इंटरमीडिएट है वो मोर स्टेबल प्रोडक्ट या मेजर प्रोडक्ट बनाएगा। मोर स्टेबल प्रोडक्ट तो नहीं कह रहा, मेजर प्रोडक्ट बनाएगा, तो ये मेजर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि जो दो प्रोडक्ट हैं ये और ये, अगर मैं आपसे पूछूं इन दोनों में रिलेशन क्या है, तो आप क्या कहेंगे, स्ट्रक्चरल आइसोमर है। क्या है, स्ट्रक्चरल, या मैंने एक टर्म और बताई थी स्ट्रक्चरल की, कॉन्स्टिट्यूशनल। तो देखिए ऑल्टरनेट टर्म्स बता देता हूँ, स्ट्रक्चरल आइसोमर या स्ट्रक्चर आइसोमर भी आप कह सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर, कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर, या फिर एक टर्म और होती है रीजियो आइसोमर, रीजियो आइसोमर। तो ये एक ही मतलब है इनका, स्ट्रक्चरल आइसोमर कह दो, कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर कह दो या रीजियो आइसोमर कह दो। तो जो प्रोडक्ट बना वो आपस में क्या है, स्ट्रक्चरल आइसोमर है, कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर है और रीजियो आइसोमर है। और स्ट्रक्चरल में भी और पर्टिकुलर जाएं तो पोजीशन आइसोमर है, ये वन क्लोरोप्रोपेन है और ये टू क्लोरोप्रोपेन है। क्लियर? तो आपको नाम भी पता होना चाहिए, क्यों? क्योंकि वो एग्जाम में क्या है, वो नाम से भी क्वेश्चन पूछता है। ये क्लियर हो गया, वन क्लोरो टू क्लोरो। अब यहाँ पर क्योंकि जो दो प्रोडक्ट बन रहे हैं उनमें आपस में स्ट्रक्चर रिलेशन क्या है, स्ट्रक्चरल आइसोमर का। तो अब यहाँ पर दोनों प्रोडक्ट जो है बन भी रहे हैं, एक कम बन रहा है और एक ज़्यादा बन रहा है। तो जब ऐसा होता है रिएक्शन में कि दो प्रोडक्ट में एक कम बनता है और एक ज़्यादा बनता है, तो वहाँ पर हम टर्म काम लेते हैं सिलेक्टिव। और दोनों में रिलेशन क्या है, ये रीजियो भी हम कह सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर को या स्ट्रक्चरल आइसोमर को। तो ये रीजियो सिलेक्टिविटी कहलाती है। क्या कहलाती है, रीजियो सिलेक्टिविटी। तो रीजियो सिलेक्टिविटी क्या है कि एक मेजर है और एक माइनर है। कैसे डिसाइड अब किया हमने, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन से। ये तो हमने समझा मैकेनिज्म से। अब अगर मान लीजिए कि हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम पूरा मैकेनिज्म लिखें फिर पता लगाए कि कौन सा मेजर और कौन सा माइनर है, तो हमने क्या करा, एक रूल बना लिया जिससे हम डायरेक्ट याद कर सकते हैं कि कौन सा मेजर बनेगा और कौन सा माइनर बनेगा। तो वो रूल क्या है, मार्कोनिको रूल।
अब मार्कोनिकोव रूल क्या बताता है? रीजियो सिलेक्टिविटी को किसके लिए? अन सॉरी हाँ अनसिमेट्रिकल एल्किन के लिए। देखिए सिमेट्रिकल एल्किन में तो कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि दोनों साइड एनवायरनमेंट सेम है। तो जो अनसिमेट्रिकल एल्किन है उसमें कौन सा प्रोडक्ट मेजर बनेगा, किसके बाद? इलेक्ट्रोफिलिक Addition Reaction के बाद। वो बताता है कौन? मार्कोनिकोव रूल। अब मार्कोनिकोव रूल क्या कहता है कि जब आप एडिशन कर रहे हैं, जैसे मैंने एच सी एल का एडिशन करा, या फिर आप इसको ऐसे लिख दीजिए, तो मार्कोनिकोव रूल क्या कहता है कि मेजर कौन सा बनेगा? देखिए हाइड्रोजन का मतलब यहाँ पर पॉजिटिव पार्ट्स है, ठीक है, तो वो क्या कहता है कि हाइड्रोजन वहाँ जुड़ेगा, या फिर उसको ऑल्टरनेट आप कह दीजिए कि पॉजिटिव पार्ट वहाँ जुड़ेगा जहाँ हाइड्रोजन पहले से ज़्यादा है। तो जैसे हम आपको एच सी एल जोड़ दें तो हाइड्रोजन कहाँ जुड़ेगा? जहाँ पर हाइड्रोजन की संख्या पहले से ज़्यादा। अब हाइड्रोजन की संख्या किस पे? डबल बॉन्ड वाले कार्बन में से जिसके पास होगी। तो हमने क्या देखा कि इसके पास हाइड्रोजन की संख्या ज़्यादा है, तो हाइड्रोजन कहाँ जुड़ेगा? जिस कार्बन पे हाइड्रोजन की संख्या ज़्यादा होगी, ये यहाँ जुड़ जाएगा और सी एल कहाँ जुड़ जाएगा? यहाँ। तो आपने क्या देखा, टू क्लोरो जो है वो मेजर हो गया। लेकिन ये रूल आपको कई बार क्या करा देगा, गलती करवा देगा, क्योंकि ये आपने रट रखा है। तो ये रूल तो क्या है, सिंपल याद करने के लिए, रटने के लिए कि भाई आपके कौन सा कहाँ जुड़ेगा। तो आपने क्या कहा, हाइड्रोजन वहाँ जुड़ेगा जहाँ हाइड्रोजन पहले से ज़्यादा है, और जो क्लोरीन है वो वहाँ जुड़ेगा या ब्रोमीन है वो वहाँ जुड़ेगा जहाँ हाइड्रोजन की संख्या कम है। लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है कि ये इसने ऑल्टरनेट भी क्या है कि पॉजिटिव वहाँ जुड़ेगा जहाँ हाइड्रोजन की संख्या ज़्यादा है, नेगेटिव वहाँ जुड़ेगा जहाँ हाइड्रोजन की संख्या कम है। लेकिन ये कई बार गलत भी साबित हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको आंसर निकालना है कि मोर स्टेबल कार्बोकैटायन से। जैसे मान लीजिए कि मैं रिएक्टेंट में चेंज कर दूँ, इसको मैं सी सी एल थ्री कर दूँ। अब सी सी एल थ्री करने से फ़र्क क्या पड़ गया कि अब इसका जो नेचर है वो चेंज हो गया। ये इलेक्ट्रॉन देने की जगह क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन लेने वाला हो गया। तो वहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन लेगा तो ये वाला पाथ फॉलो होगा, और जब ये इलेक्ट्रॉन लेगा तो अब आपने क्या कहा, ये सी सी एल थ्री है और ये भी सी सी एल थ्री है। अब यहाँ पर क्या है कि ये जो माइनस आई है ये इसको स्टेबिलिटी को कम कर रहा है, तो ये मोर स्टेबल अब नहीं रहेगा, ये मोर स्टेबल हो जाएगा। तो अगर मैं ग्रुप चेंज कर दूँगा तो वहाँ पर आंसर चेंज हो जाएगा। इसलिए जब भी आपको आंसर निकालना हो मेजर माइनर का, तो आप हमेशा मोर स्टेबल कार्बोकैटायन से आंसर निकालेंगे। मार्कोनिकोव रूल आप याद कर लीजिए, थ्योरेटिकल स्टेटमेंट आए तो आपको आंसर निकालने में हेल्प करेगा। लेकिन अगर आपको आंसर निकालना है एक्चुअल में और थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है, तो आपको हमेशा more stability of carbocation check करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ये है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो ज़्यादा सब ये पास होगा तो इसकी स्टेबिलिटी कम हो जाएगी, इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा है तो ये मोर स्टेबल है। क्लियर? तो जब भी आप आंसर निकालेंगे किससे निकालेंगे, मोर स्टेबल कार्बोकैटायन से। और मार्कोनिकोव रूल आपको याद रखना है कि है क्या और किसके लिए। Electrophilic addition reaction of unsymmetrical alkene, ठीक है, उसमें क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक पार्ट वहां जहां हाइड्रोजन की संख्या ज़्यादा और न्यूक्लियोफिलिक पार्ट वहां जहां हाइड्रोजन की संख्या कम। लास्ट है फ्री रेडिकल Addition Reaction. अब देखिए फ्री रेडिकल Addition Reaction भी एल्कीन शो करता है, लेकिन यहाँ पर कंडीशन डिफरेंट है। कंडीशन क्या है कि एक तो एच बी आर है। देखिए एच बी आर यहाँ पर ध्यान आपको क्या रखना है, एच सी एल नहीं ले सकते या कुछ और नहीं ले सकते, एच बी आर ही लेना है। दूसरा कंडीशन क्या होनी चाहिए, परऑक्साइड की कंडीशन होनी चाहिए, तभी आपके ये मैकेनिज्म होगा, वरना ये मैकेनिज्म नहीं होगा। क्या होगा, इलेक्ट्रोफिलिक Addition Reaction होगा। तो इलेक्ट्रोफिलिक Addition Reaction के अगर कंपेयर में हम बात करें फ्री रेडिकल एडिशन की, तो यहाँ पर इसको हम क्या कह सकते हैं, एंटी मार्कोनिक एडिशन भी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ जो प्रोडक्ट बनेगा वो मार्कोनिक से जस्ट अपोजिट बनेगा। और परऑक्साइड इफेक्ट कह सकते हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर परऑक्साइड की प्रेजेंस में रिएक्शन करा रहे हैं, इसलिए इसको परऑक्साइड इफेक्ट भी कह सकते हैं। और इसका ऑल्टरनेट नेम है खराश इफेक्ट। अब यहाँ पर ये क्या कह रहा है, addition of H B R on unsymmetrical alkene. तो देखिए मैंने आपसे कहा कि परऑक्साइड इफेक्ट या एंटी मार्कोनिक एडिशन कब होगा, जब एच बी आर लेंगे, इसके अलावा ये रिएक्शन शो नहीं करता। ठीक है, अनसिमेट्रिकल एल्कीन कंपेयर करने के लिए कर दिया, क्योंकि अगर आप सिमेट्रिकल लेंगे तो वहां पर मार्कोनिक और एंटी मार्कोनिक रूल नहीं लगेगा। In the presence of peroxide, peroxide बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर परऑक्साइड नहीं लिया तो प्रोडक्ट अलग बनेगा और परऑक्साइड ले लिया तो प्रोडक्ट अलग बनेगा। ठीक है, यहाँ पर अगर हम रिएक्शन की बात करें तो C H three C H double bond C H two, propene है, अनसिमेट्रिकल एल्कीन है, रिएक्शन करा रहे हैं एच बी आर के साथ, किसकी प्रेजेंस में, परऑक्साइड के प्रेजेंस में। प्रोडक्ट दोनों बनेंगे, वन ब्रोमोप्रोपेन एंड टू ब्रोमोप्रोपेन। मार्कोनिक में मेजर अलग था, यहाँ पर मेजर अलग है। यहाँ पर वन ब्रोमोप्रोपेन मेजर है, जबकि मार्कोनिक में या इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन में टू ब्रोमोप्रोपेन मेजर होता। क्लियर? तो ये डिफरेंस है यहाँ पर, इसलिए इसको एंटी मार्कोनिक इफेक्ट भी कहते हैं। अब यहाँ पर ऐसा हो क्यों रहा है, उसका कारण क्या है, उसको हम समझते हैं मैकेनिज्म से। मैकेनिज्म में क्या दे रखा है कि आर ओ ओ आर, ये आपके परऑक्साइड है, हीट करा तो इसने क्या बना लिया, फ्री रेडिकल। अब ये फ्री रेडिकल क्या करेगा, एच बी आर से रिएक्शन करेगा। तो जब ये एच पे अटैक करेगा तो एच ले लेगा। एच पे ही क्यों करा, क्योंकि अगर आप एच रेडिकल बनाएंगे तो वो स्टेबल नहीं होता, बी आर रेडिकल कंपेरेटिवली ज़्यादा स्टेबल होता है। तो ये एच को ले लेगा और बी आर रेडिकल फॉर्म हो जाएगा। अब ये बी आर रेडिकल अटैक करेगा एल्कीन पे, तो फ्री रेडिकल बनाएगा। अब दो पॉसिबिलिटी फ्री रेडिकल की, एक तो टू डिग्री और एक वन डिग्री। टू डिग्री की स्टेबिलिटी ज़्यादा है, वन डिग्री की स्टेबिलिटी कम है। यही डिफरेंस है कि प्रोडक्ट मेजर क्यों बन रहा है, क्योंकि वहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन में क्या था, H plus attack कर रहा था और कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी देख रहे थे। यहाँ पर बी आर अटैक कर रहा है और हम क्या देख रहे हैं, फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी देख रहे हैं। वहाँ पर बी आर बाद में जुड़ा था और मोर स्टेबल कार्बोकेटाइन पे जुड़ा था, यहाँ पर एच बाद में जुड़ेगा, मोर स्टेबल फ्री रेडिकल के जुड़ेगा। तो यहाँ पर बेसिक डिफरेंस क्या आ गया कि वहाँ बी आर लेट जुड़ रहा था, एच पहले जुड़ रहा था, यहाँ उल्टा हो रहा है, यहाँ बी आर पहले जुड़ रहा है, एच बाद में जुड़ रहा है। वहाँ कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी देख रहे थे, यहाँ फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी देख रहे हैं। क्लियर है? तो यहाँ पर पहले बी आर रेडिकल जुड़ गया और ये टू डिग्री मोर स्टेबल है, उस पर क्या जुड़ जाएगा, एच जुड़ जाएगा। ठीक है, तो ये वापस से बी आर रेडिकल बन गया, इसलिए मेजर बन गया। तो बेसिक डिफरेंस क्या हुआ कि यहाँ पर कंपेयर करें तो वहाँ पहले H plus जुड़ रहा था, यहाँ पहले बी आर रेडिकल जुड़ गया। वहाँ कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी देख रहे थे, यहाँ हम क्या देख रहे हैं, फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी देख रहे हैं। तो ये फाइनली आपके क्या बन गया, वन ब्रोमो प्रोपेन। ये आपके मेजर है, इसको भी हम क्या कह सकते हैं, रीजियो सेलेक्टिविटी। क्यों? क्योंकि एक मेजर बन रहा है और एक माइनर बन रहा है। यहाँ पर जो प्रोडक्ट बन रहा है वो मार्कोनिक से जस्ट अपोजिट है। मार्कोनिक क्या था कि हाइड्रोजन वहाँ जुड़ेगा या इलेक्ट्रोपॉजिटिव पार्ट वहाँ जुड़ेगा जहाँ हाइड्रोजन की संख्या ज़्यादा होगी, यहाँ अपोजिट हो गया। हाइड्रोजन कहाँ जुड़ गया, जहाँ हाइड्रोजन की संख्या कम है, बी आर कहाँ जुड़ गया, जहाँ हाइड्रोजन की संख्या ज़्यादा है। तो ये एंटी मार्कोनिक रूल या एंटी मार्कोनिक इफेक्ट कहलाता है, ठीक है। तो ये आपके कंप्लीट हो गया एडिशन रिएक्शन। चार में से दो रिएक्शन हमारी कंप्लीट हो गई है, substitution reaction and addition reaction. दो रिएक्शन बच रही है, elimination reaction and rearrangement reaction. तो वो जो है हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। देखिए, आप मेरा उत्साह बढ़ाने के लिए वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट ज़रूर करिए, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।